प्रीदर सकोमामता कीचन रिस्पी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम अर्बी की सब्जी बनाना बताएंगे जो की बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी है तो हमने एक किलो अर्बी ले लिया है सबसे पहले हम अर्बी के छिलका उतार करके काट लेंगे ये हमने इस तरीके चील लिया है अरबी को अरबी को बहुत सावधानी से काटना है इसलिए कि चिकना होता है फिसल कर चाकू लगने का चांस रहता है तो हम चार भाग कर लेते हैं आप छोटे छोटे भाग भी कर सकते हैं जिस तरीके आपको पसंद हो उस तरीके आप काट ये अरबे तरीके जपको बहुत सकते हैं अरबे आपको उस प्राबादे आपको उसे लगने का लेगने का लेगने हो उसे हैं तो सभी अर्वी कच्छिल का उतार के हम काट कर तयार कर लेंगे सभी अर्वी कच्छिल का उतार के हमने काट लिया है अब इनको बढ़िया से धूल लेते हैं यह देखिए इतना चिल का निकला है और यह अर्वी है यह हम पानी में डाल दिये हैं अच्छी तरीके दोनों हथेलियों से रगड कर बढ़िया से धूल लेंगे अब इनको दूसरे बारतन में रख लेते हैं अर्वी को अच्छी तरीके धूल लिये हैं मसालों में एक चमच धनिया है आधा चमच जीरा है एक चमच हल्दी पाउडर यह पीपली है इसे पीपली बोलते हैं इसको तोड कर रख लेते हैं पूरा नहीं डालेंगे एक बड़ी लैची थोड़ा जबी त्री है दाल चीनी है तेज पत्ता ले लिये हैं एक चमच अजवायन है तड़क लगाने के लिए एक हरी मिर्श डालेंगे तो सबसे पहले हम गैस जलाएंगे कड़ाई रखेंगे एक बड़ा चमच सरसुक तेल डालेंगे तेल काफी गर्म हो चुका है चुटकी भर हिंग डाल देते हैं अजवायन डाल देंगे अजवायन चटकने लगा है तेज पत्ता डाल देते हैं कटी हुई मिर्श डाल देते हैं तेल को तोड़ा चारो तरफ फैला देते हैं ताकि अर्वी चित्के ना बढ़िये से त्राई हो अजवायन बढ़िये से चटक चुका है धूली हुई अर्वी डाल देते हैं जैस्क फ्लेम हाई रखेंगे हाई फ्लेम में इस गूनना है दो मिनट तक हमने बढ़िये से घून दिया है दो मिनट के लिए ढ़क्तन लगा देते हैं गैस का फ्लेम मेडियम कर देंगे आईए तब तक मसाले पीछ लेते हैं यह हमने मिक्सी जार में मसाला डाल दिया इसे पीछ लेते हैं आप सिलवट्टे में भी पीछ सकते हैं मसाला अच्छी तरीके पीछ गया है यह देखिए दो मिनट हो चुका ढ़कन अटाएंगे अर भी बढ़िये से फ्राई हो गया है इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरीके चलाते हुए और भून लेते हैं यह देखिए बढ़िये से कलर चेंज हो गया है सुनेला कलर अब हम पीछे हुए मसाले डाल देते हैं मसालों को भी बढ़िये से भून लेंगे मसाला बढ़िये तरीके से भून गया है बहुत बढ़िये खुस भूआ रही है इसलिए कि हमने खड़े मसालों को प्रियोप किया है अब इसमें पानी डाल देते हैं एक किलो अर्वी में एक लीटर पानी डालेंगे एक शमश नमक डालेंगे आप स्वाद अनुसान नमक डालिए अब अच्छे से मिला देते हैं पांच मिनट के लिए ढख देते हैं गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे ताकि बढ़िये से अर्वी पक जाए पांच मिनट हो चुका धकन अटाएंगे अर्वी में से उबाल आने लगा है ये देखिए अर्वी अभी कम पकी हुई है और काफी रसा भी है तो दो मिनट के लिए अट धक देते हैं गैस का फ्लेम हाई कर देंगे दो मिनट हो चुका है धकन अटाएंगे ये देखिए रसा भी कम हो गया है और सबजी भी बढ़िया पक गई है ये देखिए चेक करके दिखा रहे हैं बढ़िया तरीके से पक कर तयार हो गई है अर्वी की सबजी तो इस तरीके आप एक बार जरूर से जरूर बनाएए कमेंट बॉक्स में बताएए कि कैसी बनी है अर्वी की सबजी तो अर्वी की सबजी रेडी हो गई है गैस का फ्रेम बन कर देते हैं आईए अब सरो करते हैं चावल रोटी के साथ आप इसे पूरी पराथा चावल रोटी के साथ सरो करिए जिसके साथ आप खाना पसंद करते हो उसके साथ खाईए अगर हमारी रेस्पी आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए सेयर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बे लाइक अदा बना ना भूलिए ताकि हर वीडियो अब तक आसानी से पहुंचे हमारी वीडियो सुरू से आखरी तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद हम इसी तरीके की आप लोगों को वीडियो लाते रहेंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई